तो जानते हैं इस वीडियो में कि कल सैटरडे को अमेरिका के राष्ट्रपति JOE BIDEN और russia के राष्ट्रपति vladimir putin के बीच में क्या बात हुई है ukraine से रिलेटेड। और इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि बाकी कंट्रीज जो है इस दुनिया की उनका क्या रिएक्शन है अभी करंट सिचुएशन जो ukraine में बनी हुई है उससे रिलेटेड। तो स्वागत है दोस्तों आपका ग्लोबल न्यूज पे, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों लगभग एक घंटा जो थी वो कॉल चली russia और अमेरिका के प्रेसिडेंट्स के बीच में, और इस कॉल के दौरान बाइडन ने जो जो इंपॉर्टेंट चीजें बोली हैं Putin को, उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज अमेरिका ने बोली है russia को वो ये है कि काफी लोगों को सफर करना पड़ेगा अगर जंग होती है। इसके बारे में अमेरिका ने russia को बताया कि काफी लोगों को सफर करना पड़ सकता है, तो इसलिए जंग हमको नहीं करनी चाहिए। और इसके साथ ही साथ JOE BIDEN ने Putin से ये भी बोला है कि सीवियर सैंक्शंस लगाए जाएंगे अगर आपने ukraine को इन्वेड किया, और, और जो Nord Stream two gas pipeline जाती है फ्रॉम russia टू जर्मनी उसे भी बंद करवा दिया जाएगा। और दोस्तों इसके जवाब में russia ने ये बोला है कि यूनाइटेड स्टेट्स और NATO ने सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्ड नहीं किया है russia की डिमांड्स को लेकर। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि russia की क्या डिमांड्स थी, तो russia की डिमांड्स ये हैं कि जो NATO है, North Northern Atlantic Treaty Organization, वो अपना एक्सपेंशन अब नहीं करेगा और खासकर कि वो ukraine को ऐड नहीं करेगा कभी भी, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा जो भी फोर्सेस NATO की अभी ईस्टर्न EUROPE में है, चाहे वो पोलैंड में हो या रोमेनिया में हो, वो सारी फोर्सेस को तुरंत वापस लेना होगा। और दोस्तों ये जो कन्वर्सेशन हुई russia और अमेरिका के बीच में ये फेल हो चुकी है। दोनों साइड्स जो है वो एक दूसरे की कोई भी डिमांड मानने को रेडी नहीं है। और दोस्तों जो आने वाली 16 तारीख है वेंसडे को, अमेरिका की इंटेलिजेंस के हिसाब से russia पॉसिबली उस दिन अटैक कर सकता है ukraine पे। और इसी रीजन की वजह से अमेरिका ने लगभग 3000 और सोल्जर्स जो है वो पोलैंड भेज दिए हैं। तो दोस्तों लगभग इसी के साथ अमेरिका के लगभग 5000 सैनिक पोलैंड में है और लगभग 1000 सैनिक जो है वो रोमेनिया में है। पोलैंड और रोमेनिया दोनों जो कंट्रीज हैं वो ukraine के साथ अपना बॉर्डर शेयर करती हैं। और दोस्तों अमेरिका ने अपने सभी सिटीजन्स को ukraine को छोड़ने की चेतावनी दे दी है और ये अमेरिका ने यहाँ तक भी बोल दिया है कि अगर वॉर शुरू होती है तो अमेरिका की कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी उन सिटीजन्स को बचाना जो उस टाइम पे ukraine में फंस जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि बाकी कंट्रीज का क्या रिएक्शन है। तो स्टार्ट करते हैं ऑस्ट्रेलिया से। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जो अपनी एम्बेसी थी ukraine की कैपिटल कीव में, वो ऑस्ट्रेलिया ने खाली करवा दी है। और ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, उन्होंने चाइना का नाम लेते हुए ये भी बोला है कि चाइना ऐसे साइलेंट नहीं रह सकता, उसको भी इस क्राइसिस के रिलेटेड कुछ कहना चाहिए था। हंगरी के जो प्राइम मिनिस्टर हैं विक्टर ऑर्बन, उन्होंने ये चिंता जताई है कि अगर russia ने ukraine पे अटैक कर दिया तो ukraine से थाउजेंड्स जो लोग होंगे वो भाग के हंगरी चले जाएंगे। हंगरी और ukraine जो है वो भी बॉर्डर शेयर करते हैं, तो उनके हिसाब से जो रेफ्यूजी क्राइसिस होगा वो बढ़ जाएगा EUROPE में। यूके ने भी अपने सभी नेशनल जो ukraine में रह रहे हैं, यूके ने उनसे भी बोला है कि प्लीज़ आप जो है ukraine से बाहर निकल जाइए। इसके बाद दोस्तों france ने भी अपने सभी जो नेशनल्स हैं उनको बोला है कि ukraine को छोड़ दिया जाए और ukraine अगर किसी को ट्रेवल करना है तो वो ट्रेवल ना करे। और जो france की एम्बेसी है ukraine में, उन लोगों को भी बोला है कि अगर आपको निकलना है तो हम आपके लिए बंदोबस्त कर सकते हैं निकलने का। इसके बाद दोस्तों आते हैं new zealand पे। new zealand के फॉरेन मिनिस्टर ने भी अर्ज किया है सभी न्यूजीलैंडर्स को कि ukraine को जल्द से जल्द छोड़ दिया जाए। इन शॉर्ट हम ये बोल सकते हैं कि सभी कंट्रीज जो है वो अपने सिटीजन्स को, अपनी एम्बेसी के लोगों को बोल रही हैं कि ukraine को छोड़ दिया जाए। तो दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि सारी जो लड़ाई चल रही है इस टाइम पे वो सब लड़ाई पावर को लेकर है। अमेरिका चाहता है कि ukraine उसके साथ आ जाए NATO के थ्रू, और russia चाहता है कि ukraine जो है russia के साथ रहे। एक तरीके से ये पावर की जंग चल रही है, बड़ी कंट्रीज जो है आपस में लड़ रही है, उनके कंट्रीज के बीच में अब ukraine फंस गया है। और भगवान न करे अगर russia ने अटैक कर दिया ukraine पे तो काफी कैजुअलिटीज होने वाली है और काफी लोगों को रेफ्यूजी बन के दूसरी कंट्रीज में जाना पड़ेगा, जैसा कि हम अफगानिस्तान में भी देख चुके हैं कि अफगानिस्तान की क्या हालत हुई थी। तो दोस्तों आखिर में बात करते हैं इस पूरे मुद्दे में इंडिया का क्या स्टैंड है। ठीक है दोस्तों, तो इंडिया ने अभी तक ऐसा कोई बड़ा स्टैंड russia के खिलाफ नहीं लिया है। ठीक है दोस्तों, अभी तक इंडिया ने एक लो प्रोफाइल ही रखा हुआ है इस मामले में। और दोस्तों आप लोगों को ये भी पता होगा कि नवंबर 2020 में यूएन में जब वोट हो रहे थे कि क्रीमिया में ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुए हैं, इंडिया ने russia के फेवर में वोट किया था। तो इसी के साथ आ चुके हैं हम वीडियो के अंत में। आशा करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, धन्यवाद।